हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ अपने YouTube channel S R Sachin S R में। अगर आप भी ई रिक्शे के क्राउन से परेशान हो गए हैं तो आप भी आप रिपेयर करवा सकते हैं, अपने घर पे भी कर सकते हैं इस वीडियो को देख करके। तो ज़रूर आपको कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो को देख करके। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बगल में बेल आइकन दिखाई पड़ रहा है उसको भी प्रेस कर लीजिए। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्राउन को ओपन कर लिया है और आज हम लोग इसको असेंबली वाली वीडियो दिखाने वाले हैं कि इसको असेंबल कैसे किया जाता है, इसके क्राउन के अंदर का जो पार्ट्स होता है उसको असेंबल कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले मैंने क्राउन को ओपन कर लिया और इसको पेट्रोल की सहायता से अभी इसको धुला जाएगा और फिर इसको पूरा क्लीन किया जाएगा, एकदम चमकने लगेगा। आपको मैं दिखाऊंगा कि इसको कैसे क्लीन करना है। और सबसे पहले जो इसमें धूल मिट्टी और जो इसकी पैकिंग लगी हुई है इसको छुड़ा लेते हैं। इसको छुड़ाने के बाद ही इसको पूरा क्लीन करेंगे और इसके अंदर की जो चीज़ें हैं वो असेंबल करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक का मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकन दिखाई पड़ रहा है उसको ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट आपके पास पहुंचे और e bike, e rickshaw, e rickshaw सभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की मेरे पास वीडियो आती रहेंगी और वो रिपेयरिंग पे भी हो सकती है या फिर उसका रिव्यू भी हो सकता है। यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं पेट्रोल की मदद से इसको क्लीन कर रहे हैं, पूरा एकदम क्लीन कर लेंगे अच्छी तरीके से।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं अभी पेट्रोल की मदद से इसको क्लीन किया जा रहा है। तो पेट्रोल आपको बिल्कुल भी बचत नहीं करनी है, इसको आराम से पेट्रोल की मदद से क्लीन करना होगा कि ताकि जितनी भी गंदगी हो, डस्ट पार्टिकल हो या फिर ऑयल लगा होगा वो सब क्लीन हो जाएगा। और इसको अंदर भी क्लीन करेंगे, बाहर तो करेंगे करेंगे लेकिन अंदर भी करेंगे। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बाहर नहीं क्लीन करके अंदर कर लेते हैं और फिर ऐसे ही बांध देते हैं। तो भैया फ़ायदा क्या हुआ आपके क्राउन बनाने से? तो आप इसको अच्छी तरीके से क्लीन करिए ना, पूरा चमक जाए। और जो चीज़ नहीं छूट रही है उसको तो छोड़ ही दीजिए, लेकिन कुछ तो उसमें चमक जाएगी ताकि साफ सफाई रहे, क्योंकि E rickshaw बार बार प्रेशर मशीन से नहीं धुला जाता है ना, इस वजह से आप अच्छी तरीके से इसको क्लीन करें। भले आपका 10 20 50 रुपये ज़्यादा लगे लेकिन आप उसको अच्छी तरीके से क्लीन करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फुल असेंबली रखी हुई है, जैसा कि क्राउन का आपका कवर देखने को मिलेगा, बैरिंग देखने को मिलेगी, गियर गुच्छा देखने को मिलेगा, नॉर्मल गियर देखने को मिलेगा और सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मौजूद दिखेंगी। तो ये आपका है गियर गुच्छा जो कि मैं आपको दिखा रहा था। ये आपकी साइड में लगी हुई है क्राउन, पूरा जो क्राउन का कवर होता है वो है। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी वाली जो बैरिंग होती है उसका मैं आपको नंबर नहीं बताऊंगा, लेकिन डिस्क्रिप्शन लिंक में नंबर पड़ा है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आप अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें अच्छी तरीके से ग्रीस लगाएंगे कि ताकि ग्रीस की कोई भी कमी ना होने पाए और जो अंदर जा कर के बैरिंग अच्छी तरीके वर्क करें, क्योंकि अंदर बार बार तो ये खुलता नहीं है, लेकिन ग्रीस अच्छी तरीके से लगा दें कि ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना क्रिएट हो। और ये जो दो बैरिंग है ये नई पड़ रही हैं,
और ये बहुत ही अच्छा परफेक्टली वर्क करती है और इसमें जो है आप अच्छी तरीके से ग्रीस और तेल लगा दें। जैसा कि आप देख रहे हैं अभी मैं इसमें ग्रीस लगा रहा हूँ। इसमें अच्छी वाली ग्रीस का प्रयोग करें, आटे वाली ग्रीस का प्रयोग ना करें। एक बहुत ही बेकार ग्रीस आती है जो आटे की तरीके होती है, वो वाइट कलर की हो जाती है, वो ग्रीस बेकार होती है, आप उसका प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। और फिर इसके ऊपर का जो कवर है वो लगा दें। और अब हम लोग असेंबली करेंगे कि इसमें देख सकते हैं आप कि क्या क्या असेंबली करना रहेगा आपको। तो सबसे पहले क्राउन का जो छोटा वाला गुच्छा है जिसमें गियर दांती बोलते हैं जिसको हम लोग, उसको सबसे पहले सेट करेंगे। तो उसको हम लोग सेट कर लेंगे कि इसको कैसे सेट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऊपर जो है बैरिंग लगाने का, बैरिंग जहाँ लगाई जाती है वहाँ पर आपको एक होल दिख जाएगा, उसमें आपको हल्की सी ग्रीस लगाना है कि ताकि बैरिंग आराम से बैठ जाए और निकल आए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉर्मली तरीके से आपको इसमें क्या करना होगा, असेंबल करने के लिए कोई हल्की सी नुकीली चीज़ का प्रयोग करना होगा, जैसा कि कोई भी चीज़ की जो भी ठुकाई जिससे करते हैं आप उसका प्रयोग कर सकते हैं कि ताकि बैरिंग को भी कोई नुकसान ना हो और आराम से बैरिंग अंदर चली जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं चारों तरफ से धीरे धीरे करके ठोक रहा हूँ, लेकिन अंदर जो गे-, गियर दांती है वो आपको रखनी होगी ताकि उसी में एकदम सेट हो जाए परफेक्टली। आप देख सकते हैं तो इसको हम लोग ठोक रहे हैं धीरे धीरे। धीरे धीरे इसमें ठोकना होगा कि ताकि ज़्यादा चोट नहीं देनी होगी कि ताकि ये बैरिंग ख़राब ना हो, नहीं तो फिर से आपको दूसरी बैरिंग लगानी पड़ जाएगी। तो यहाँ पर आराम से जो है गियर गुच्छे को भी बराबर करते हुए इसको जो है रखना होगा और आराम से जो है इस पर चोट करनी होगी। तो आप देख सकते हैं इसमें पूरा सेट हो जाएगा। मैं आपको अभी दिखाता हूँ, इसमें पूरा सेट हो जाएगा अच्छी तरीके से कि ताकि नॉर्मली तरीके से अंदर फिट हो जाएगा। तो देख सकते हैं आप, मैं दूसरी तरफ, दूसरी तरफ जब आप बैरिंग बैठाएंगे तो इसमें आराम से जो है सेट हो जाएगा पूरा। ये जो अंदर गुच्छा पड़ा हुआ था गियर गुच्छा, वो आराम से इसमें सेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं बराबर से पूरा बैठ चुका है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए मैं चला के चेक कर रहा हूँ इसको कि इसमें प्ले तो नहीं है बिल्कुल भी। तो आप देख सकते हैं पूरा दोनों तरफ से जो बैरिंग लगाई गई है वो एकदम बैठ गई है। अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे ताकि लुब्रिकेशन बना रहे और इसमें जो है आराम से आप देख सकते हैं बिल्कुल भी इसमें प्ले नहीं है और आवाज़ नहीं आ रही है। आप इसको चला करके दो तीन बार देख लेंगे, खूब कस कस के चला के हिला करके देख लेंगे कहीं प्ले तो नहीं है, कहीं आवाज़ तो नहीं आ जाएगी गियर लगाने के बाद। तो यहाँ पर जो है अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर वाला गियर लगाएँगे। तो आप देख सकते हैं पूरा जो नीचे वाला गियर था उसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं है और मैं नचा करके दिखा रहा हूँ आपको, बिल्कुल भी उसमें प्ले नहीं है। अब क्या करेंगे, ये जो ऊपर वाला क्राउन गियर है इसको हम लोग लगाएँगे और इसको गियर गुच्छा भी बोलते हैं, तो इसको जो है हम लोग लगाएँगे अब। और इसमें जो है आपको क्या करना होगा, बिल्कुल भी डस्ट ना हो, कोई भी पार्टिकल ना हो, इसमें आपको नॉर्मल तरीके से बैरिंग को बैठाना होगा। आराम से दोनों साइड बैरिंग बैठ जाती है, एकदम स्मूथली बैठ जाती है और हाथ से ही निकल आती है। जैसा कि आप देख सकते हैं तुरंत निकल आई। तो ये स्मूथली बैठ जाती है और स्मूथली निकल भी आती है, इसीलिए इसको ऊपर जो है कवर लगाया जाता है। वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कैसे लगाया जाता है। तो यहाँ पर अभी हम लोग गियर गुच्छे को बैठाने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसको किस प्रकार बैठाया जाता है। कोई भी कोई भी मुश्किल काम नहीं है, इसको आराम से बैठा सकते हैं। और जो इसमें नट बोल्ट लगे हुए हैं, आप पहले चला करके देख लीजिएगा कि कहीं पर लड़ तो नहीं रहा। अगर वो नट बोल्ट लड़ रहा होगा तो आपको गियर गुच्छा पलटा करके लगाना होगा। अगर मान लीजिए हल्का फुल्का लड़ने लगता है, इसके जो पीछे नट बोल्ट लगे हुए हैं वो अगर लड़ रहे होंगे तो आप इसको इसको गियर गुच्छे को पलटा करके लगा दीजिएगा कि ताकि वो सही हो जाए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी तो इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसमें हम लोग ग्रीस लगाएंगे पहले, फिर इसको ऑयल लगाएंगे, तब इसके जो ऊपर का जो कवर है उसको हम लोग बांधेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, और फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसमें से थोड़ा ऑयल डालेंगे और इसको चला करके देखेंगे खूब कस के, और इसको हिला करके देखेंगे कि इसमें प्ले तो नहीं है, कहीं आवाज़ तो नहीं करेगा बांधने के बाद। तो इसको सबसे बड़ी आपको इसको ध्यान देना होगा। अब देख सकते हैं इसके ऊपर का कवर लगा रहा है बैरिंग के ऊपर का, और इसको एलंकी नट बोल्ट की सहायता से इसको टाइट किया जाएगा पूरी अच्छी तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको चार नट बोल्ट लगाने होंगे और इसको अच्छी तरीके से पूरा टाइट करना होगा कि ताकि इसमें बिल्कुल भी प्ले ना रहे। और ये इसके साथ एक वार्सल भी लगा रहता है, उसको भी आपको लगा लेना होगा। वार्सल और एलंकी सेट तभी लगाइएगा जब आपके पास वार्सल हो। अगर वार्सल आपने गुम कर दिया है तो इसके लिए दूसरा वार्सल भी लगा सकते हैं। लेकिन अब आपका क्राउन पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैरिंग में लॉक लगाया जाएगा कि ताकि बैरिंग आगे पीछे ना हिले और बाहर की तरफ ना निकले, क्योंकि जब क्राउन चलता है तो काफ़ी स्पीड में होता है और इसमें जो बैरिंग है वो बाहर निकलने की संभावना रहती है। तो इस वजह से इसमें लॉक लगाया जाएगा, जो कि बड़ा लॉक है, आप देख सकते हैं आराम से इसमें फिट हो जाता है। उसके खांचे अलग ही बने रहते हैं। जैसा कि बैरिंग फिट हो जाती है वैसे ही लॉक भी फिट हो जाता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं क्रिएट होती है। यहाँ पर दूसरी साइड भी आपको लॉक लगाने को देखने को मिलेगा। लॉक जैसे ही आप लगाएंगे वो आराम से फिट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम या फिर कोई भी दिक्कत नहीं क्रिएट होगी। अब क्या करना होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का हल्का लॉक फंसता है, फिर उसके बाद आपको ठोकना पड़ेगा तभी वो बैठेगा। अगर आपने अभी तक का मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बगल में बेल आइकन दिखाई पड़ रहा है उसको भी प्रेस कर लीजिए। अब मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि इसके ऊपर आपको एक कवर जैसे ही आपने निकाला होगा वही कवर आपको इसका प्रयोग करना होगा। ये आयल सील का भी काम करता है और जो अंदर के जो आयल है उसको बाहर निकालने से रोकता है।
कवर का प्रयोग करेंगे दोनों साइड और अच्छी तरीके से इसको पुश कर देंगे कि ताकि ये बैठ जाए पूरी अच्छे तरीके से। अब क्या करना होगा, इसके पूरी जो क्राउन है वो पूरा तैयार हो चुका है और जो इसकी असेंबली है वो भी फिट हो चुकी है। अब इसमें हम लोग क्राउन पैकिंग लगाएंगे। क्राउन पैकिंग लगाने के लिए आपको रेजी बाउंड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। रेजी बाउंड और क्राउन पैकिंग एक सेम साइज़ की होनी चाहिए ताकि आपका जो क्राउन है वो अच्छी तरीके से पैक्ड हो जाए और आयल सील मतलब आयल जो है अंदर से बाहर की तरफ ना गिरे। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसमें जो है पहले रेजी बाउंड लगाएंगे किनारे किनारे साइड साइड और फिर इसमें पैकिंग लगाएंगे। तो चलिए वो भी देख लेते हैं।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा क्राउन पूरा तैयार हो चुका है। तो इस वीडियो में यही था कि आपको असेंबली कैसे करनी है क्राउन की। तो thank you for watching this video. अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बगल में बेल आइकन दिखाई पड़ रहा है उसको भी प्रेस कर लीजिए।